अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Homemade Cheese की रेसिपी लेकर आई हूं। आज हम बनाने वाले हैं Cream Cheese. घर का बनाया हुआ Cheese बहुत ही हेल्दी होता है, इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव सामान नहीं हम ऐड करते हैं। हम इसे सिंपल तरीके से बनाएंगे, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही मज़ेदार का Cheese Spread बनकर तैयार होगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की घर का बनाया हुआ Cheese की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE👍, SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मज़ेदार की Homemade Cheese की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Cheese बनाने के लिए हमें यहाँ पर दो चीज़ों का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हमें यहाँ पर दो लीटर Full fat milk ले लेना है, बिल्कुल गाढ़ा सा दूध जिसे मैंने पहले ही उबाल लिया था। अब मैंने स्टोव के हाई फ्लेम पर इसे रखा हुआ है, एक उबाल आने तक हम इसे पका लेंगे। तो दूध को हमें क्या करना है, फाड़ना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर White vinegar यानी सिरके का इस्तेमाल किया है। दो चम्मच हमें लेना है सिरका और उसमें हम थोड़ा सा पानी मिलाकर मिक्स करके रखेंगे। जब दूध अच्छी तरह से खौलने लगेगा हमें इस मिक्सचर को दूध में ऐड कर देना है। विनेगर और दूध से ही हमारा जो है ना Cheese बनकर तैयार होने वाला है। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, एंड तक ज़रूर देखते रहिए। तो यहाँ पर देखिए दूध अच्छी तरह से खौलने लगा है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है विनेगर, जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स करके रखा हुआ था। तो अब मैं इसे इस तरह से डाल देती हूँ। जैसे ही हम यहाँ पर विनेगर ऐड करेंगे, देखिएगा यहाँ पर जो है ना दूध फटने लगेगा और इस तरह से छेना बनकर तैयार हो जाएगा। यानी हमें पहले छेना बनाकर तैयार कर लेना है Cheese बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने छेना बनाकर तैयार कर लिया है। छेना इस तरह से हो चुका है, दूध फटकर पानी अलग और छेना अलग हो जाता है। अब हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ कर लेना है और इसे हम छान लेंगे। अब हम इस छेने को अच्छी तरह से छान लेंगे। एक बर्तन पर मैंने छलनी रखा हुआ है, कॉटन कपड़ा रख लूँगी। अब हमें छेने को यहाँ पर डाल देना है। आप चाहें तो इस छेने से रसगुल्ला बनाकर तैयार कर सकते हैं, मैंने उसकी भी रेसिपी अपलोड की हुई है। और आप चाहें तो सिंपल सा इस छेने को खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। और अब हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेना है। फिलहाल छेना जो है बहुत ही गर्म है। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी डालना है इसके ऊपर, ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए और जो भी हमने विनेगर डालकर इसे फाड़ा हुआ है उसका खट्टापन भी चला जाए। और यहाँ पर जो पानी निकला हुआ है छेने का पानी, इसे आपको फेंकना नहीं है। अगर आप रोटी बनाते हैं, आटे को गूंथते हैं, तो इस पानी से आटे को गूंदिए, उससे क्या है ना बहुत ही रोटी आपका सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से हमें क्या करना है, थोड़ा ठंडा पानी डालकर इसे अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेना है। इसके अंदर का जो भी खट्टापन होगा वो निकल जाएगा और साथ ही छेने के अंदर हमें बिल्कुल भी पानी नहीं रखना है, अच्छी तरह से हमें स्क्वीज़ कर लेना है। उसके बाद हम Cheese बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको स्क्वीज़ कर लेना है। तो लीजिए अब जो है मैंने छेने को अच्छी तरह से स्क्वीज़ करके तैयार कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसे ग्राइंड करना है। और छेना भी अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है, बिल्कुल भी गर्म नहीं है। तो चलिए मैंने यहाँ पर एक चटनी का जार ले लिया है और इस छेने को हमें क्या करना है, इस तरह से तोड़कर डाल देना है। आप चाहें तो इस छेने से पनीर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, जिसकी रेसिपी मैंने पहले ही अपलोड कर दी है। अगर आप इस तरह से छेने को छः से सात घंटे के लिए कहीं पर आप हैंग करके रख लेंगे तो आपका पनीर बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है बीस ग्राम के करीब बटर, और बटर भी घर का बनाया हुआ है। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, इसे पीस लेना है।
आप चाहें तो बटर को स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ थोड़ा सा बटर ऐड कर दिया है। उससे क्या है ना, जब हम इससे सैंडविच बनाएं तो हमें अलग से बटर लगाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Cheese Spread बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही स्मूथ टेक्सचर वाला, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाला आपका चीज़ बनकर तैयार होगा। इसे बनाने के लिए मैंने कोई भी केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया है और ना ही कोई प्रिजर्वेटिव सामान इसमें ऐड किया है। फिर भी हमारा चीज़ बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। इसका लाइफ टाइम जो होता है ना, ज़्यादा दिनों के लिए आप इसे स्टोर नहीं कर पाएंगे। सिर्फ आप चाहें तो 4 से 5 दिन के लिए आप इसे फ्रीज में स्टोर कर सकते हैं। किसी भी एयरटाइट कंटेनर में आप इसे इस तरह से स्टोर कर लें। क्योंकि मैंने इसमें कोई भी केमिकल ऐड नहीं किया तो हम इसे ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर नहीं कर पाएंगे। 4 से 5 दिन के लिए आप इस तरह से बनाकर स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी चीज़ बनकर तैयार होता है। इससे आप चाहें तो कोई भी, चाहे आप पास्ता बना रहे हैं उसमें ऐड कर सकते हैं या फिर सैंडविच बना रहे हैं उसमें ऐड कर सकते हैं। आप इस चीज़ को कोई भी नॉनवेज या फिर वेज स्टार्टर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी चीज़ बनकर तैयार होता है और साथ ही बहुत ही मज़ेदार का है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास ब्रेड के स्लाइस थे, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को चीज़ जो है स्प्रेड करके दिखा रही हूँ कितना स्मूथ और कितना मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है। देखने में जितना अटेम्प्टिंग है, खाने में माशाल्लाह से बहुत ही लाजवाब है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने सिंपल सा ब्रेड में इस तरह से स्प्रेड करके दिखाया है। आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल्स अगर बारीक काट कर इस चीज़ को उसमें मिलाकर भी इस तरह से सैंडविच बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ मिक्स हर्ब्स और साथ ही चिली फ्लेक्स थोड़ा सा डाल देती हूँ, इससे कहना टेस्ट अच्छा आता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही मज़ेदार का और कम चीज़ों के साथ बनकर तैयार होता है चीज़, घर का बनाया हुआ होता है और इसी से अंदाज़ा लगाइए बहुत ही हेल्दी बनकर भी तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Cheese Spread की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।